Hello friends, Supriya kitchen TV पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चलिए आज का रेसिपी देख लेते हैं। बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी रेसिपी है। देखिए मैंने यहाँ पे इडली लिया हुआ है। अगर आप इडली का नाश्ता बनाए हैं तो इडली आप बच जाए तो आप इसका बहुत ही सिंपल तरीके का रेसिपी बना सकते हैं बचे हुए इडली से। तो मैंने यहाँ पे से इडली को अच्छे से कद्दूकस कर लेती हूँ। देखिए मैंने यहाँ पे इडली को कद्दूकस कर लिया हुआ सारे इडली को। तो चलिए इसका क्या बनाया जाता है वो भी देख लेते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे गैस पर कढ़ाई चढ़ा हुआ है। कढ़ाई में तेल डाल चुकी हूँ। तेल अच्छे से गर्म हो जाने के बाद एक टेबल स्पून जितना जो है कच्चे मूंगफली लिया हुआ है और एक हरी मिर्च को बारीक सा कट कर लिया हुआ है तो उसे भी डाल लेते हैं और उसके बाद इसे अच्छी तरीके से बुनाई करनी होगी। गैस फ्लेम को मीडियम फ्लेम पर रखना है और इसे अच्छी तरीके से बुनाई कर लीजिए। और उसके बाद इसमें हम थोड़ा सा जो है कड़ी पत्ता ऐड कर लेते हैं और उसके बाद एक छोटी चम्मच जितना जो है जीरा और राई मिला कर लिया हुआ मैंने यहाँ पे उसे भी डाल लेती हूँ और इसे अच्छी तरीके से फिर से मिलाती हूँ। देखिए अच्छे से मिला लीजिए और इसे रोस्ट कर लीजिए। और यहाँ पे मैंने एक प्याज को एकदम बारीक सा कट कर लिया हुआ है तो प्याज को भी इसमें हम ऐड कर लेते हैं। और इसे भी अच्छी तरीके से पकाना होगा यहाँ पे सॉफ्ट होने तक। यहाँ पे प्याज जो है अच्छे से पक जाने के बाद देखिए यहाँ पे मैंने एक टमाटर को भी यहाँ पे बारीक सा चॉप किया हुआ है तो उसे भी हम ऐड कर लेते हैं। अगर आपके पास टमाटर अवेलेबल नहीं है तो आप यहाँ पे टमाटर की जगह नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा यहाँ पे नमक ऐड कर लेते हैं। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं और उसके बाद आधी छोटी चम्मच इतना जो है थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड कर लेते हैं और यहाँ पे एक आधी छोटी चम्मच इतना जो है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल लेते हैं और इसे अच्छी तरीके से फिर से मिला लेते हैं और मसालों को अच्छे से पकने देते हैं। देखिए टमाटर, प्याज और मूंगफली को अच्छे से पकने देते हैं यहाँ पे। तो सारा टमाटर वगैरह सॉफ्ट हो चुका है, आप चेक कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे टमाटर भी सॉफ्ट हो चुका है और जो इडली को हमने कद्दूकस करके रखा था तो उसे हम इसमें ऐड कर लेते हैं। देखिए अच्छे से इसमें ऐड कर लीजिए। आज हम यहाँ पे Idli se banaya Gaya upma बनाने जा रहे हैं। तो देखिए इडली जो है उसका आप ऐसा यूज़ कर सकते हैं, उसका upma वगैरह बना सकते हैं, उपीट वगैरह। तो देखिए यहाँ पे बढ़िया तरीके से मैंने यहाँ पे मिला लिया हुआ है, कितना बढ़िया और यमी लग रहा है ना। कितना बढ़िया तरीके से हमारा जो upma है बन के रेडी हो चुका है। बहुत ही सिंपल तरीके का इडली से बचे हुए इडली का नाश्ता आप बना सकते हैं ऐसा। तो देख सकते हैं कितना बढ़िया और यमी लग रहा है ना, बहुत ही बढ़िया सा स्मेल भी आ रहा है। आप इसे गर्मा गर्म ही सर्व कर लेते हैं। चलिए गैस फ्लेम को ऑफ कर लेते हैं। तो इसे सर्विंग के लिए ले लेते हैं। अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। देखिए कितना टेस्टी और यमी सा हमारा जो बचे हुए इडली का upma है बन के रेडी हो चुका है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना और लाइक भी कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। और हमारा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि ऐसे ही मज़ेदार और सिंपल तरीके की रेसिपी आपको मिलते रहेंगे। और बेल आइकन को भी क्लिक करना ना भूलें ताकि वीडियो का पहला नोटिफिकेशन आपको ही मिलेगा। तो चलिए अब इसे हम टेस्ट कर लेते हैं कैसा बनाया वो भी। देखिए कितना यमी लग रहा है ना। तो चलिए अब टेस्ट कर लेते हैं, बहुत ही टेस्टी लग रहा है। तो वाह कितना यमी और अमेजिंग हमारा जो इडली का upma है बन के रेडी हो चुका है। तो चलिए अगली वीडियो में मिलते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और नमस्कार।